प्रकरण चुम्मालिस्मू महात्मा गांधी साथे वर्धामा वर्धामा आपनु स्वागत छे महात्मा गांधीना मंत्री श्री महदेव देशाईये कुमारी बलेच, श्री राइट अने मारूं आ शब्दोथी भाव भर्यूं स्वागत कर्यूं अने अमने हाथे कातेला सुत्तरना हार अरपन करया ट्रेन नी धूल अने गर्मी थी मुक्तिना आनंद साथे अमारो नानो रसालो ओगस्ट मैना नी एक वैली सवारे वर्धा स्टेशने उत्रों अमारो सामान एक बलद गाडी मा गोठवीने श्री देशाई अने तेमना साथी बाबा साहिब देशमूख अने डॉक्टर पिंगले नी साथे अमे एक खुली मोटर गाडी मा बेठा गामडाना धूरिया रस्ताओ उपर थोडू कागल जता भारतना राजकी ये संतना मगन वाडी आश्रम मा अमे आवी पहुंचया महत्मा गांधी जे लेखन खंड मा पलाठी वाडी ने बेठा हता त्या श्री देशाई अमने तरतज लई गया तिमना एक हाथ मा कलम अने बीजा हाथ मा कागल नों टुकडो हतो तिमना चेहरा पर विशाळ उमण का भर्यूं प्रेमाल हास से छलकात बहले पधार्या तिमने हिंदी मा लख्यूं ए दिवसे सोमवार इमना साप्ताहिक मौन्नो दिवस हतो जोके ए अमारी प्रथमज मुलाकात हती छता आमे एक बीजाने प्रेम थी जोई रहा महात्मा जिये सने ओगणी सो पचीस नी साल मा राची नी शाडानी मुलाकात लई इने गवरवाप्यू हतु अने त्यानी अतितिनी नोंध पोथी मा बहु सुन्दर नोंध करी हती सो रतलना आक्षीन काय संत शारीरिक मानसिक अने आध्यात्मिक आरोग्यनी मूर्ती जेवा हता इमनी नरम घंवरनी आखों मा तीव्र बुद्धी सच्चाई अने विवेक शक्ती तरवर्ता हता आ राजद्वारी पुरुषे कानूनी सामाजिक अने राजकी अक्षेत्रे हज्जारों वाक्युद्ध खेल्यां छे अने आखरे एजे रहा छे भारतना करोडों अशिक्षित लोकों ना रदैमा जे चिरस्थाई स्थान गांधी जी ए मिलवियू छे एवों जगतना कोई पण नेताय मिलवियू न थी महात्मा महान आत्मानू उपनाम एज लोकों ना स्वयम स्फुरित आदरनू द्योतक छे जेव वदू वस्त्रों पहरी शके तेम न थी तेवी पद दलित जनताने खातर तेमनी साथे पोतानी एकताना प्रतीक रूप व्य आपक रीते व्यंग चित्रित पोतडी नेज गांधी जिये पोतानों पोशाक बनावेव छे आश्रम वासियों आपने सर्वान छे आधीन छे क्रुपा करीने कोई पन काम माटे तेमने बोलाव जो श्री देसाई जारे अमने अतित्थी ग्रुह तरफ लई जता हता त्यारे गांधी जिये मने पोताना लाक्षणिक विवेक साथे उतावण मां लखेली एक चिठ्थी आपी अमारा मार्ग दर्शक अमने फळो औने फूल ना बगीचाव मां थाई ने जाली वाली बारियो औने नडियाना छाप्रावाला एक मकान मां लहिया व्या श्री देसा ये कह के आंगणा मां जे कुवो छे ते 25 फूट व्यास नो छे अने ढोरो त्याथी पाणी पिये छे इनी बाजु मां डांगर छडवानी गोल फरती सिमेंट नी चक्की छे अमारा नाना नाना शैन खंडो मां मांत्र जरूर पूर्ती चीजो हती हाथे बनावेली काथी नो एक ख करता हता कागणा ने चकलियों नो अवाज ढोर ना भंबरवानो अवाज अने पत्थर नी कप्ची करता टांकणाओ अथड़ावानो अवाज श्री राइट पासे नी प्रवास नोंद जोईने श्री देशा ये एक पानू उगाडियों अने तेमा महात्मा गांधी ना चु सर्वधर्म समभाव, स्वदेशी, ग्रुह बनावटोनों उप्योग, अस्प्रुष्यतानों त्याग, आ अग्यार्वरतों नम्रभावे पालवां जोईये। गांधी जी ए पोते बीजे दिवसे आ पाना उपर तारिख 27 मी ओगस्ट 1935 तारिख लखी ने सही करी। अमित्या पहुच्या पचि बेक अल्ला के मारा साथियो अने मने मध्यान भोजन माटे बोलाववा मा आव्या। महत्मा जी लेखन खंड ना आंग्णा नी सामे आश्रम ना सभामन अपनी कमान नीचे क्यार ना आवी ने बेठा आता। लगभग 25 एक उगाड पगा सत्या ग्रहियो पितलना थाडी वाड का सामे पलाठी वाडी ने बेठा आता। सामुहिक प्रार्थना थाया पछी पितलना मोट्टा वासणों मा थी भोजन पिरसाय। घी, चोपडेली, रोटली, तलसारी, बाफेला आने समारेला शाक अने लिम्बूनू गळ्यू अथाणू ए अमारूं भोजन हतु। मात्मा ए रोटली, बाफेला बीट, काच्चा शाक भाजी अने नारंगी आरोग्या। तेमनी थाडी नी एक बाजू ए कडवा लिम्डाना पान नो एक मोट्टो पिंडो हतो। जे नूंदपात्र रीते रक्त शोधक छे। चमचा थी एमानो थोडो भाग छुट्टो पाडी मात्मा जिये मारी थाडी मा मुख्यो। हूँ एने पाणी साथे गळी गयो। बाळपन मा कडवी दवा गळी जवानी मा तरफ थी माने फरज पड़ाती हती ते दिवसो याद आव्या। गांधी जी आ लीमडा नी चट्णी ने धीरे धीरे कशा पण अणगमा वगर खाता हता। आ नजीवी वाद पर थी इच्छा प्रमाने मनने इंद्रियो थी अलिप्त राख्वानी महत्मा नी शक्तिनु माप हूँ काडी शक्यो। केटलाक वर्सो पहला इमनी उपर आंत्र पुच्छा अपेंडिसाइटिस नी शस्त्र क्रियाना खूब प्रसिद्धी पामिला प्रसंग नी मने आदावी। बेभान करती दवाउ सुंगवानों इनकार करी शस्त्र क्रिया दर्मियान इमने शिश्यों साथे हस्ते मुखे वातो कर्या करी हती। इमनु शान्त हास्य इमने कश्चू दुख थतु नौतू एनी साक्षियापतू हतू। नमते बपोरे कुमारी मैदलीन स्लेड हवे मीराबेन जेओ एक ब्रिटिश नौका अधिकारी ना पुत्री हता अने गांधी जीना नोंधपात्र शिश्या हता जेमनी साथे वाच्चित करवानों मने अवसर मलयो। तेमनी दर्रोजनी प्रवृतियोंनू शुद्ध हिंदीमा जारेते वो वरणन करता हता त्यारे तेनों द्रणाने शांत चेहरो उत्साहती चमकी उठेवातो। ग्राम पुनर रचनानू काम घणू फळदा आयक छे। अमारी एक टुकडी दर्रोज सवारे पाँच वागे आजू बाजूना ग्राम वासियोंनी सेवा करवा अने तेमने साधारन स्वच्चतानू शिक्षन आपवा निकली पड़े छे। अमें तेमना शवचा लयो अने माटीना जूपडा साफ करिये छे। ग्राम वासियोंनिरक्षर छे। प्रत्यक्षद्रश्टान्त सिवाय तेमने केलवी शकाये इम न थी। आनंद साथे तेओं हसी पड़या। आ उच्च कोडनी अंग्रेज महिला तरफ हुँ सानंदास चर्रे जोई रहो। जेनी साची क्रिष्चिन नम्रता एने आ पायखानानी सफाई नू काम करवा प्रेरे छे। जे काम सामानने रीते मात्र अस्प्रुष्योज करे छे। तेओं है कहिँ हुँ भारत मां सने 1925 मां आवी। आ भूमी मां मने एवी आत्मियतानी लागणी थाय छे के जाने हुँ मारे घरे पाछी आवी छुँ। हवे मने मारा पूर्व जीवन अने तेना रीत रिवाज तरफ पाछा फरवानू मन कद्दी नहीं थाय। अमे थोडो वखत अमेरिकानी वाद करी। तेने जणाविय। भारत नी मुलाकाते आवता घणा अमेरिकनों ने आध्यत्मिक विशयों मां उंडो रस लेता जोई ने मने घणो आनंद अने आश्चर्य थाय छे। मीराबैने तरत चर्खो लिदो अने कांत्वा मांडिय। चर्खो खरेखर मात्माना प्रहत्नों थी ग्राम में भारत मां सर्व व्यापक थाय गयो छे। गांधी जीनी पासे ग्रुहव द्योगों ना पुनरुद्धार ना प्रोचाहन माटे सबल आर्थिक अने सांस्कृतिक कारणों छे। अने तेम छतां सर्व आधुनिक प्रगतीनों कट्टर विरोध करवानी तेओ सला आपता न थी। यंत्रो, आगगाडी, मोटरवाहनों तार संदेश वगेरे इमना पोताना राष्ट्र व्यापी व्यस्त जीवन मां घणोज अगत्यनों भाग भजवयो छे। जेल मा अने जेल नी बार मळईने थैली एमनी पचास वर्षनी जाहर सिवा दर्मियान, राजकी ये जगतनी व्यभारू विगतों अने कठण सत्यों सामें दर्रो जंग खेलायो होईने इमना संतुलन पूर्वग्रह रहित्ता, सावधानी विलक्षन मानविये खेलनी विन साथ वाग्यानी प्रार्थना वखते अमें पाच्छा मगनवाडी आश्रम मा आवया, जया त्री सत्या ग्रहियों अगाशी उपर महात्मानी आसपास अर्द वर्तुणा कारे बेठा हाता, गांधी जी एक सादडी उपर पलांठी वाडी ने बेठा हाता, तेमनी सामें एक जूनू खिस्सा घड़ियाल लटकतू हातू, आथमतो सूर्य, पोताना छिल्ला किरणो, ताड ने वर्ना वरुक्षो उपर फेंकी रयो हातो, रात्री ना अंधारानी औने तमराना गणगणात नी शरुआत थाई हाती, वातावरन शान तने गंभीर हातू, हूँ आनंद अनि मस्ती माहतो, श्री देशाई एक पवित्र धुन गवडावी औने मंडलिये जीली ने साथ हापयो, पचिक गीता वांचन शरु थेउ, छेवत नी प्रार्थना माटे महत्मा जिये मने इशारो करयो, विचारो औने अभिलाशाओनो केवो दिव्य सन्योग, चिरस्मरण प्रसंग, समी सांजे आकाशनी चत्रचाया नीचे वर्धानी अगाशी पर मलेली ध्यान सभा, बरबर आठ वागे गांधी जी ए मौन छोड़ियू, तेमना जीवनना भगीरत कार्यों ना भार ना लिधे, विविद कामों माटे इमने क्षणे क्षण नी योग्य वहचणी करवी पड़े छे, भले पधार्या स्वामी जी महात्माय करेलू आ वकतनू स्वागत चिठी द्वारा नोतू थेऊं, अगाशी उपर्थी उत्री अमेमना भ्यास खंड मा आव्या, आ खंड बिलकुल सादो हतो, जमीन पर चोरस चटा योज, खुर्षियो नहीं पाथरे ल हती हती, एक खुणा मा सिधु सादू घडिया टक टक करतू हतू, शान्ती अने भक्तिनू साम्राज जव्या पेलू हतू, गांधी जी पोतानू मोहक विशाळ अने लगभग दंत विहोनू हास्य वेरी रहा हता, तिमने खुला सो करें, मारा पत्रव्यवार ने पहुंची वडवा माटे वखत मिलवा सारू में अठ्वाडिया मा एक दिवस माउन पाडवानू वर्षो पहला शरू कर्यू हतू, परन्तु माउन ना ए 24 लाग हावे मारे माटे खास आध्यात्मिक जरूर्यातना थाई पड़या छे, नियत कालनू माउन वरत ए यातना न थी पन वर मार्दान छे, हुँ अंतह करण पूर्वक सम्मत्थ हैो, महत्माय मने अमेरिका ने योरोप संबंधी घणू पूछू, अमे भारत अने वर्थमान जगतनी सामप्रत स्थेती संबंधी घणी चर्चा करी, श्री देशाई जयारे ओरडा मा आव्या, त्यारे महत्माय कहू, म तेमने मने लिम्बोली ना, सिट्रोने लाना तेल नी एक बाटली विनाय पूर्वकापी, तेमने हस्ता हस्ता कयो, स्वामी जी, वर्धाना मच्छरो अहिंसानो पाठ हजी शीख्या न थी, बीजे दिवसे सवारे, अमारा नाना रसाला ये, गोल मा बनावेली घवनी राब अने दूधनो नास्तो करयो, साड़ा दस्वागे अमने आश्रमनी ओसरी मा गांधी जी अने सत्याग्रहियो साथे भोजन माटे बोलाव्वा मा आवया, आजनी वानगियो मा छडेला चोखानो भात, पसंद करेला नवा शाकबाजी अने एलची दाना हता, बपोरे आश्रम भूमी उपर हुँ टहलवान निकलो, त्यारे गउचर मा थोडिक स्वस्थ गायों में जोई, गउरक्षा करवी एक गांधी जी माटे महत्वनू हतु, महत्मा एक खुला सो करतां कैयों, गाय ए मारे माटे मनुष्य तर जगतनी प्रतिनी धी छे, जे मनुष्यनी साहनू भ गाय ने जगेम पसंद करी, ते मने हवे स्पष्ट समझाय छे, कारण के आनू उदाहरन आपवा माटे गाय एज एक सौथी सारो विकल्प हतो, ते घणू आपनार हती, ए मात्र दूधज आपती नथी, पन खेती ने पन शक्य बनावे छे, एक करुणा नू काव्य छे, आ नम्र प्राणी मा तमने मात्र करुणाज देखा शे, लाखो मानव जाती ना माटे ते बीजी माता छे, गाय नी रक्षा एटले परमेश्वर ना समग्र मूंगा जगतनू रक्षण छे, अने आ रक्षण ए आपना माटे वधू महत्व पूर्ण कर्तव्य बनी जाय छे, का भूत यग्न इटले प्राणी जगतने अन आपूंते, आ क्रियाथी मनुष्य तेना थी ओछो विकास पामेला स्रुष्टी ना जीवो तरफ नी पोता नी जवाबदारी नो स्विकार करे छे, आ जीवो सहज वृत्ती थीज स्थूल शरीर साथे ना पोता ना तादात में थ की बंधायला छे, जे मान्यता मानव जीवन नो पन ख्षय करे छे, परन्तु मनुष्य जाती ना खास लक्षन तरीके गणाता मोक्षदाई विवेक ना गुण नो तेमनामा अभाव छे, आ रीते बूत यग्न निर्बळों ने मदत करवानी मानस नी वृत्ती ने उत्तेज आपे छे, केमके उच्चतर कोटी ना अद्रश्य जीवो तरफ थी, एने पण असंख्य लाब मलता होई छे, कुद्रत नी जे जमीन, समुद्रा ने आकाश उपर नी नवचेतन आपती बक्षिसो छे, तेने माटे मनुष्य तेनों रूनी छे, उत्क्रांती ना विकास जीती शकाये छे, दर्रोजना बीजा यगनों ते पित्रु यगन अने न्रु यगन छे, पित्रु यगन मा भूत काड़ना रून स्विकार तरीके पित्रु ओनु तरपन करवानू होई छे, जेनी ग्नान संपदा आजे पण मानव जाती ने उजाली रही छे, न्रु यगन वर्तमान जवाबदारियों अने सहजीवियों तरफना दाइत्वना प्रतीक तरीके अतिथियों अने गरीबोंने अन्नदान करवानू होये छे। बपोरे नानी बालिकाओ माटेना गांधी आश्रमनी मुलाकात लईने मारो न्रू यग्न में पूरो कर्यों। आद दस मिनिट ना मोटर रस्ते श्री राइट मारी साथ है हता। लांबी डालखियों जेवी रंग बेरंगी साडियों उपर नाना नाना चहराओ फूल जेवा लागता हता। बहार खुल्ला मेदान मां हुँ हिंदी मां थोड़ीक वातो पूरी करी रहयो हतो। इटला मां वादला अचानक चड़ी आव्या अने वर्साथ शरू थयो। हस्ता हस्ता श्री राइट अने हुँ गाडी मां चड़ी बैठा। अने चान्दी नी जेम चमकती वर्षा धारा वच्चे मारती गाडीये अमें मगनवाडी मां पहुँची गया। उष्ण कटिबंध नो आउकळाट अने वर्साथ अति थी ग्रुह मां पुनह प्रवेश करया पची त्यानी अनि शुद्ध साधाय अने आत्मत्याग ना सार्वत्रिक पुरावाओ जोई फरी थी हुँ मंत्रमुक्ध थयो। गांधी जीनू अपरिग्रहनू व्रत तेमना परिणित जीवनना प्रथम तबक्का थी शरू थयो आतू। साथ हज्जार रुपया थी वधू वार्षिक आवकापतो इमनी वकिलातनो धीक्तो धंदो छोड़तानी साथेज महत्मा जीये पोतानी बद्धी संपत्ती पन गरीबोने आपी दी दियती। श्री युक्तेश्वर जी त्यागना सामान्य रीते स्विकारायला अधूरा ख्यालो बाबत हलवी विनोधी टकोर करता हाता। गुरुजी कहता एक बिखारी संपत्ती नो त्याग ना करी शके। जो कोई मानस अफसोस करे के मारो धंदो पड़ी भांगयो, मारी पत्नी मने छोड़ी गई, हुँ अवे बद्धु छोड़ी सन्यासियो ना मठमा चाल्यो जाऊंचु। तो एक कया संसार त्याग नी वाद करे छे। एने संपत्ती ने प्रेम नो त्याग नथी करे। पण तेम ने एनो त्याग करे। बिजी तरफ गांधी जी जेवा संतोय मात्र प्रत्यक्ष भौतिक वस्तुओनों ज त्याग नथी करे। पन स्वार्थी हेतु अने मनुष्य जातीना समग्र प्रवाहमा पोतानी जातने होमी दैने व्यक्तिगत आकांग्षाओनों वधारे मुश्केल त्याक पन करी बतावेव छे। महत्माना असामान्य पत्नी कस्तुर्वाए पन जारे जानियूंके पोताना पतिये पोताने माटे तथा छोक्राव माटे कश्ची पन संपत्ती जूदी मुकी न थी त्यारे तेमने कशो विरोध करयो नौतो। किशोर अवस्थामा परणेला गांधी दंपतिये चार दिक्रावना जन्म पछी ब्रह्म चर्यनी प्रतिग्णा लिधी हती। एकुज्वळ नाटक जेवा तेमना सयुक्त जीवननी शांत नाई का तरीके कस्तुर्बा गांधी जीनी पाछल जेल माँ गया हता। त्रोन अठवाडियंमा तेमना उप्वासो मां तेमने भागीदारी करी हती। अने तेमने उठावेली अनंत जवाबदारियों पोतानों पूरे पूरो हिस्सो नोंधावयो हतो। तेमने गांधी जी प्रत्ते तेमनु रून प्रदर्शन नीचे प्रमाने व्यक्त कर्यूं छे। तमारी जीवन साथी औने सहधर्मीनी थवानों जे हक मने प्राप्त थयो छे। ते माटे हूं तमारों आभार मानूछू। ब्रह्मचर्य औने नहीं के विशय भोग ना पाया उपर आधारिज जगतना सर्वशेष्ठ हेवा आपना लगन जीवन माटे हूं तमारों आभार मानूछू। भारत माटेना तमारा जीवन कारे मां तमे मने समान भागिदार गणी छे, ते माटे हुँ तमारो आभार मानूँ छू। जे मेक बालत पोताना बालपन ना रमकडाने कंटाली ने छोड़ी दे छे, तेम घणा पतियों तेमनी पत्नियों अने संतानों ने छोड़ी ने जुगार, घोडा दोड, सुरा, सुन्दरी अने संगीत मां पोतानों वखत बरबात करे छे। देवापती न थवा माटे हुन तमारो आभार मानूँ छू। हुन केटली आभारी छू। के तमें एवापती न थी, के जी बीजाओना श्राम उपरज पैसादार थवा मां बद्धो वखत गाले छे। हुन केटली भागय शाली छू। के तमें लांच ने बाजुए मूखी ने ईश्वर अने देश ने महत्वा आप्यू छे। तमारी मान्यताओं मां तमने श्रद्धा होई, तेमने आचार मां मूखवानी तमारा मां हिम्मत छे अने ईश्वर मां संपूर्ण अने अचल श्र हुन केटली भागय शाली छू। के मने एवापति मलया छे कि जे मारा करता इश्वर अने देश ने वधू महत्वा आपे छे। हुन कृतग न छू। के आपनी जीवन पद्धति मां आटलू वधारे तेना करता आटलू ओचू। एवा फेरफारों तमें करेला तेनी सामें बबढवा के बढवो करवा जेवी मारी युवा वस्थानी भूलों ने अने मने तमें निभावी ली दीजे। एक बाण कुलवधु तरीके हुन तमारा माता पिताना घर मा आवी। तमारी माता एक सारा अने महान स्त्री हता। तेमने मने केडवी अने नीडर अने धर्मपत्नी बनावी, तेमना पुत्र अने मारा भावी पती नो प्रेम अने आदर सम्पादन करता मने शिक्विऊं। जेम जेम वर्सो वीद्ता गया अने तमे भारत ना सौथी वधु लोगप्रिय नेता बन्या। तेहरे सफलतानी सीडी चलवा वाला पुरुष्णी पत्न ना मनमा उठवावालो भय, मारा मनमा ना हतो, के हुँ एक बाजू फेंकाई जैश, जेवु बीजा देशों मा घणी वार बने छे। उँँ जानती हती के मरण आवे, तो पन आपने बनने पति-पत्नी तरीकेज रहवाना छिए। कस्तुरबाय वर्सो सुधी महत्मा जिये उभा करेला लाखो रुप्याना जाहेर फाडाना खजानची तरीके सेवा आपी छे। गांधी जीनी सभाव मा पुतानी पत्नियों घरेना पहरी ने जाए, ते सामें घणा पतियों ने वांधो अतो, एवी विनोधी वातों घणा घरों मा थती समढ़ाती हती। किमके दलि वर्गोनी वकिलात करता महत्मा जीनी आकर्शक वानी थी, लक्ष्मी वन्तों ना हाथ अने गलानी सोना नी पहुंचियों अने हीरा कंठियों आकर्शाई ने गांधी जीनी संग्रह जोडी मा जती रहती हती। एक दिवस जाहेर फाडाना खजानची कस्तुर्बा चार रु प्यानी असंगती ने सक्खत रीते दर्शावी। मारा अमेरिकन विद्यार्थियों ना वर्गो समक्ष में आवात घणी वकित करी हती। एक सांजे होल मा उपस्थित एक अमेरिकन मैला क्रोध थी हाफवा लागी। ते बराडी उठी महात्मा होए के ना होए, जो एम मारो पती होत तो आवा अनावशक जाहर अपमान माटे हूँ एमने बतावी देत। अमारी वच्चे अमेरिकन पत्नियों औने हिंदू पत्नियों ना संबंध मा ठीक ठीक हास्य विनो थया पची में आ बाबत नो स्पष्ट खुलासो आपयो। कस्तुर्बा महात्मा जी ने पोत नानामा नानी भूलने माटे पन ठपको देवानों अधिकार छे एम मानता हाता। में बतावियू। कस्तुर्बा ने जायर ठपको आपया पची थोड़ा वकतमा गांधी जी ने राजगी आरोप सर जेलनी सजा थाई। जारे शांत चित्ते गांधी जी पत्नी नी विदाय लिवा गया। त्यारे पगे पड़ी ने तेव नम्रता थी बूल्या। गुरुजी में तमारों कश्चो पन अपराद करयो होय तुमने माफी आपवानी कृपा करशो। तेज दिवसे वर्धा मां बपोरे त्रोण वागे आगल थी नक्की करया प्रमाने हुं संत ना लेख वगर नी सादड़ी उपर तिमनी बाजु मां पलाठी वाली ने बेस्ता में पूछू। महात्मा जी महरबानी करी ने मने तमारी अहिंसानी व्याख्या कहशो। कोई पन जीवता प्राणी ने विचार थी अथवा वर्तन थी इजान न करवी ते। बहुच सुंदर आदर् पूच्छे कि पूताना बालत ना के पूताना रक्षन माटे सापने मारी शकाय के नहीं। मारा बेव रतो अभय अने अहिंसानों भंग कर्या सिवाय हूं सापने मारी शकू नहीं। एना करता प्रेमना तरंगो थी सापने शांत करवानों हूं आंतरिक प्रयत्न करूं। मा मारा संजोगोंने अनुकूल थवा माटे हूं काई मारा सिध्धान्तोंने छोड़ी शकू नहीं। मोहक निखालस दा थी तेमने आगल कयूं मारे कबूल करूं जो ये के कदाच साप अत्यारेज मारी सामें आवे तो शांती थी आ रिते हूं वात करी शकू नहीं। तेमना ढाल या टेबल उपर पड़ेला पास्चात्य विद्वानों आहार उपर ताजेतरमा लखेला पुस्तकों पर में किटलिक टीका करी। हाँ सत्याग्रह नी चलवल मां बीजे बद्धे होय छे एम आहार नू घणू महत्व छे। कारण के सत्याग्रहियों माटे हूं संपूर्ण आत्मसंयमनों आग्रह राखूँछू। अने तेथी ब्रह्मचर्यनी साधना माटेना अनुकूल आहार नी शूधमाज हूं हौँँछू। समीत साथे तेमने कहू। विशय वासना उपर काबू मिलववा माटे स्वादेंद्रियने जीतवी जो ये। अर्ध भूख मरो के असम तो लाहार एनू निराकरण न थी। खोराक माटेनी आंतरिक तुर्ष्णाने काबू मा लिधा पची एक सत्याग्रहिये प्रमाण सर्ना प्रजीवकों, क्षारों अने कैलरी वगेरे युक्त बुद्धी पूर्वकनों शाकाहार लेवो जो ये। खोराक ना आंतरिक अने बाय विवेक थी सत्याग्रहिना जाती शुक्रनू आखा शरीर माटे जीवन शक्ती माँ उर्ध्वी करण थाये छे। अमें मांस नी अवेजी मां कयो खोराक आपी शकाय तेनी चर्चा करी। में कयों एवोकाडो ए घणू उत्तम फण छे। कैलिफोनिया ना अमारा केंद्र नी बाजू मां एवोकाडो ना संख्याबंद बगीचाओ आवेला छे। में खात्री आपी एवोकाडो ना केटला छोडवा हूं तमने लोस एंजिलीस थी वर्धामा जरूर मोकली आपीश। में आगल पूछूं इंडा पन पूर्था प्रोठीन वाळवा आहार छे। सत्याग्रहियो माटे ए पन शूंवर्जे छे। परिपक्व इंडा त्याज्य नथी। महात्माय हास्य साथे जवाब आपयो। वर्षो सुधी हूं तेना उप्योग नी हिमायत करतो नहतो। आजे पन व्यक्तिगत रीते हूं ते नथी खातो। एक वखते मारी एक पुत्रवधु अपूर्था पोशनने लिधे मरण तोल मांदी पड़ी। तेना दाक्तरे इंडा माटे खास आग्रह करो। हूं कबूल थतो नौतो अने इंडा नी अवेजी मां तेने काई बीजू आपवानी सलाहापतो हतो। दाक्तरे कई हूं। गांधी जी अव परिपक्वे इंडा मां जीवन जन्तुओं होता न थी। ते थी हिंसानों सवाल उपस्थित थतो न थी। में पची थी मारी पुत्रवधूने इंडा खावानी खुशी थी रजा आपी अने ते जल्दी थी तंदुरस थाई गई। आगली रात्री ए गांधी जी ये लाहिरी महाशयना क्रियायोगनी दीक्षा लेवानी इच्छा बतावी हती। महात्माजीनी निखालस्ता ने जिग्नासा वृत्ति थी उन घणों प्रभावित थयो हतो। दिव्यनी शोधमा तेओ बालक जे वाहता। स्वर्गनू राज्य आवाओनू छे ए वाक्य थी जीजजे बालकोनी शुद्ध ग्रहन शक्तिनी जे प्रशंसा करी छे तेने प्रदर्शित करे छे। दिख्षा अपवानों निर्धारित वकत आवी पहुंचो। केटलाक सत्याग ग्रहियो, श्री देशाई, डॉक्टर पिंगले अने थोणाक बीजाओ, जेओ क्रिया योगनी दिख्षा लेवाई छता हता, तेओ ओरणामां आव्या। आ नानावर् तरत तज दरेक व्यक्ति मारिसा में मानव रूपी मोटर नी माफक स्पंदन युक्त बनी गई। गांधी जीना शरीर ना बद्धा वीस भागों मां जे हम्मेशा संपूर्ण रीते खुला रहता हता, तेना उपर थैली असर जोई शकाती हती। एमनु शरीर जोके पातलू छे, छता अणगमों आवे एवू नथी अने शरीर नी चामणी, सुमवाली अने करचली विनानी छे। ते पछी में आखी मंड़ी ने क्रिया योग नी मुक्तिदायक पद्धती नी दीक्षा हापी। महत्मा जी ए दुन्या ना बधा धर्मों नो आदर पूर्वक अभ्या जैन शास्त्रों, बाइबल नो नवोकरार अने टॉल्स्टोय ना समाच शास्त्रिय लखानों ए त्राण गांधी जीना अहिंसाना सिध्धान्तों ना पाया रूप छे। इमने पोतानी धार्मिक मान्नेता निचे प्रमाने जणावी छे। हूँ बाइबल, कुरान अने जं लोकों ए गुरू सिवाय चलावूं पडशे, किमके एकज व्यक्ति मां पूर्ण पवित्रता ने पूर्ण विद्यानों सुभग संयोग भाग्ये जोवा मले छे। पन ते थी पोताना धर्मनूं सत्ते जानवा माटे निराश्थवानी जरूर ना थी, कारण के बीजा बध महान धर्मों नी माफक हिंदू धर्मना सनातन सिध्धान तो अफ़र अने सहलाय थी समझाय तेवा छे। दरेक हिंदूनी माफक हुँ इश्वर मा, तेना एक कत्व मा, पुनर्जन्म मा अने मोक्ष मा मानूँ छू। मारी पतनी माटे नी मारी लागणी नी माफक हिंदुत माटेनी मारी लागणी ने पण हुँ वरणवी शक्तो नथी। जगतनी बिजी कोई पण स्त्री ना करतां मारी पतनी मारा चित्तने सवथी विशेश प्रभावित करी शके छे। तेनामा दोशो नथी इम नथी। हुँ जोँछू तेना करतां कदाच वधारे हशेज। परन्तु अतूट संबंधनू बंधन त्यां छे। तेज प्रमाने हिंदुत्वनी सगडी मर्यादाओ अने दोशो होवा छतां तेने माटेनी मारी लागणी अतूट छे। गीता अने तुलसिदासना रामायनना संगीत करतां बीजा कश्चा थी मने वधारे आनंद थतों थी। मारी कल्पनामा हुँ जारे मारा छिल्ला श्वास लेतो हतो। त्यारे गीता मने दिलासो आपती हती। हिंदू धर्म एकोई एकांगी धर्म न थी। एनामा तो जगतना तमाम पैगंबरोंने आदरणिय स्थान छे। सामानने अर्थमा समजिये एवो एप्रचारक धर्म न थी। निश्यंक एने पोतानामा अनेक जातियोंने समाविली दी छे। पण आ समावेशनी क्रिया उतक्रांतिना रूपमा अद्रश्य रीते थती हती। हिंदू धर्म दरेक मानस्तने तेनी श्रद्धा अने धर्म प्रमाने इश्वर ने भजवानी छूट आपे छे। अने तेथीज सर्व धर्मों साथे एशान्तिती रहे छे। जीजस ना संबंध मां गांधी जीए लखेलू छे। हूँ खात्री पूर्वक मानू छूँ के जो जीजस आजे आपनी वच्चे जीवता होए तो कदा जेमने एमनू नाम पण कदी साम्ढ़ियू ना होए। ते लोकों ने पण जरूर आशिर्वाद आपत। जे विरीते लख्यू छे जे ओ प्रभू प्रभू एम पोकार करया करे ते वो मानस नहीं पन जे पितानी इच्छा प्रमाणे चाले ते जीजस आए पोताना जीवन ना द्रश्टांत थी मानव जाती ने उच्च उद्देश अने एक मेव लक्ष बतावियू छे। जेने प्राप्त करवा अपने प्रयत्न करवो जोईये। उँ मानू छूँ के ए मात्र क्रिस्ती धर्मनाज नहीं पन आखी दुनिया ना सर्व जातियों अने सर्व प्रदेशों ना पैगंबर छे। मारा मुकामनी छली रात्रिये वर्धाना टाउन होल मां श्री महादेव देशाई ये बोलावेली सभा मां में प्रवचन कर्यूं। अखो सभाखंड खिचो खिच भराई गयो हतो। आश्रे चारसो मानसो योग उपर्नो वार्तालाब सामढ़वा आव्या हता। हुँ पहला हिंदी मां बोल्यो हतो अने पछि अंग्रेजी मां अमारो नानो रसालो शानती थी पत्रव्यवार मां गुन्थायला गांधी जीनी जांकी कर्वा माटे वक्षत चर आश्रम मां पाचो आवयो हतो। हुँ सवारे पांच वागे उठेओ तैरे रात्री हजी बाकी हती। ग्राम जीवन शरू थाई गयू हतू। आश्रम ने दर्वाजे थी प्रथम एक गाणू अने पछि थी माथा पर भारे वजन समतोल राखी ने एक खेडुत पसार थेओ। नास्ता पची अमारी त्रिपुटी गांधी जी ने विदाय प्रणाम करवा गई। महत्मा जी दर्रोज चार वागे सवारनी प्रार्थना माटे उठे छे। महत्मा जी नमस्ते। तिमना पगनो स्पर्ष करवा हूं नीचे नम्यों। भारत नू भावी तमारा हाथ मा सला मत छे। वर्धानिया मुलाकात पची वर्षो वई गया। बीजा विश्वयुद्ध थी, प्रुथ्वी, समुद्रो अने आकाश, अंदकार थी छवाई गया हाता। सगळा महा नागेवानों पईकी एक मात्र गांधी जी एज सशस्त्र बढ़नों अहिंसक व्यवहारू उ विकल्प रूपे रजू करयो हतो। अन्यायोंने दूर करवा अने दुखोना निवारन माटे गांधी जी एए अहिंसक साधनों नोज उप्योग करयो छे अने वारे वारे तेनी सफळता पुर्वार करी छे। गांधी जी एमनो सिध्धान्त नीचे ना शब्दों मा जोईूं छे के जीवन विनाशना वमण मा पण टकी रहलूं छे। तेथी विनाशना करता पण एक उच्चतर नियम काम करतो हो जोई। एवा नियमनी अंतर गतज सुब व्यवस्थित अने बुद्धि गम्य समाज संभवी शके छे। अने जीवन जीवा योग्य बने अने ए जो जीवननों नियम होई तो आपने आपना दैनिक जीवन मा एनों अमल करवो जोई। जाँ जाँ युद्ध प्रसंगों उभात हता होई अने जाँ जाँ प्रतिपक्षियोंनों सामनों करवानों होई त्यां त्यां प्रेम थी तेने जीतो। में तो मारा जीवन मा जोयूं छे कि विनाश ना काईदाये क्यारे ना आपया होये तेवा समाधान प्रेम ना चोक्कस सिध्धांते मने जीवन मां आपया छे। भारत मां अत्यंत व्यापक क्षेत्र मां आ सिध्धांतनु दार्शनिक प्रदर्शन थयूं छे। अहिंसाना सिध्धांतने भारतनी 36 करोडनी प्रजाय पचावयो छे एवो मारो दावो न थी, पण न मानी शकाये टलाटूं का समयमा बीजा कोई सिध्धांत करता एवधारे उंडे गयो छे ए मारो दावो छे। अहिंसानी मानसिक भूमिका मिलववा माटे लामबा वखतना कठोर शिक्षण नी जरूर छे। सैनिक ना जीवननी माफक सत्याग्रही नू जीवन पण शिस्त बद्ध होय छे। मन वचन अने कर्म ए त्रणे नी एक सुत्रता होय त्यारेज मानस संपूर्ण स्थितिये पहुंचेलो कहवाय। जो सत्य अने अहिंसाने आपना जीवननों महामंत्र बनाववानों निश्चय करिये तो दरेक सवालनों उखेल आप मेले आवी जाये छे। दुनियाना राजकिय बनावोनी दारून आगेकूच आ सत्य तरफ अचूक रीते निर्देश करे छे के आध्यात्मिक दर्शन सिवाय लोकोंनों विनाश निश्चित छे। भले धर्मद्वारा नहीं, छतां पण विग्नाने सर्व भौतिक पदार्थों मा रहली क्षुद्रता नेज नहीं, परंतु तेनी बिन सलामतीनी जांखी भावना पण मानव जातमा जाग्रुत करी छे। तो पछी हवे मान से पोतानामा रहला सनातन तत्वों मा जे तेनू मूल उगम स्थान छे। त्यान न जतां बीजे क्या जवूं। इतिहास ने तपासता साधारन रीते जणा शे के मनुष्यना सवालो नर्या पशुबढ़ती उखेलाया न थी। पहला विश्वयुद्धना भयानक कर्मोय जगतने ठारी दे एवो हिम गोडों उप्जावेओ। जे माथी बीजू विश्वयुद्ध जन्म्यूं। हवे मात्र बंधुत्वनी भावनानी उश्माज दारून कर्मना हालना विराट हिम गोडाने पिगणावी शक्षे। नहीं तो एमाथीज त्रीजू विश्वयुद्ध फाटी निकलवानों संभव छे। वीसमी सदी नी आ अभद्र त्रिपुटी। जगणाओना निकाल माटे मनुष्यनी विवेक शक्तिने बदले बढ़नों जंगली उप्योग पृत्वीने पुनह जंगल बनावी देशे। जो जीवन माँ भाईचारो नहीं केलवेओ तो भेंकर मृत्यूनी गोद माँ भाईचारो थशे। इश्वरे प्रेम पूर्वक मनुष्यने अनुशक्तिनी शोध माटे प्रेरणा आपी, ते कदाच आवी नामोशी माटे तो नथीज। युद्ध अने गुना कदी पन सारू परिणाम आपता न थी। निरर्थक स्फोटक पदार्थोना धुमाणा पाचल, जे अब्बजो डॉलर वेडफाया, तेना थी तो लगभग रोग थी अने गरीबी थी सदंतर मुक्त एवी एक दुनिया उभीकरी शकाई होत। जे भय, अंधा धुन्दी, दुकाल, महामारी, प्रलय, नृत्य थी पीडाती दुनिया नई, पन शांती, प्रगती, आबादी अने उत्तरोत्तर वत्ता ग्नान थी भरपूर एवी विशाल दुनिया होत। गांधी जी नो अहिं सा कवाज मनुष्यनी उच्चतं चेतनाँने सपर्शे छे, राश्ट्रो साथे नई, पन जीवन साथे, विनाश साथे नई, पन रचनातमक कार्य साथे, धिकार्नी साथे नई, पन प्रेमना सरजनातमक चमतकारों साथे सहकार स्थापित करे, एम आपने जरूर इच्छिये महा भारत कहल छे गम्मे तेवा घा माटे पन क्षमा आत्वी एम कहवायूं छे कि मनुष्य जातीनों अस्तित्व मनुष्यनी क्षमा वृत्ती उपरज टकी रहूं छे क्षमा शीलता एज पवित्रता छे क्षमा शीलता थीज विश्व टकी रहूं छे क्षमा शीलता एज शक्तिवानों नी शक्ति छे क्षमा शीलता एज त्याग छे क्षमा शीलता ज चितनी शान्ती छे क्षमा शीलता अने सव्म्यता एज आत्म सैयमीना लक्षणों छे सनातन सदगुणना ए प्रतीको छे अहिन सा एक शमाशीलता अने प्रेमनू स्वाभाविक परिणाम छे गांधी जी पोकारी ने कह छे के जो कोई धर्म युद्धमा जीव हत्या जरूरी जणाए तो जीजस नी माफक पोतानू अने नई के बीजानू लोई वहवडाववा तत पर रहवूं जो ये आ रीते जगतमा रक्तपात ओचो थाई जशे भारतिय सत्या ग्रहियो जेमने द्वेशनो जवाब प्रेम्थी आपयो छे हिंसानो सामनो अहिंसाथी कर्यो छे अने सामो घा करीने प्रतिकार करवाने बदले क्रूर रिते रहसाई जवाननू पसंद कर्यों छे तेमना उपर कोईक दिवस महा काव्यो रचा छे किटला कैतिहासिक प्रसंगो उपर आनू परिणाम ए आव्यो हतूं के विरोधियो पोताना करता बीजाओनी जिंदगीनी वधारे किम्मत आखनाराओने पोतानी सामे जोईने शर्माईने पोतानी बंदू को फेकी दईने भागी छूटे हाता गांधी जी क्याए छे लोई आण मारगे मारा देशनी स्वतंत्रता मेडववा करता जरूर पड़े तो युगो सुधी हूं राह जोवा तैयार छूँ बाइबल चेतवनी आपे छे जे ओ तलवार वापर शे ते ओ तलवार थी नाश पाम शे महात्माय लख्यूं छे हूं मने पोताने राष्ट्रवादी कहवडावूं छूं पण मारो राष्ट्रवाद आख्खा विश्वजेटलो व्यापक छे ए राष्ट्रवाद मा धर्ती परना बद्धा राष्ट्रों नो समावेश थाये छे अख्खी दुनियानू कल्यान मारा राष्ट्रवाद मा आवी जाये छे बीजी प्रजाओनो नाश करी तेनी भस्म उपर मारा भारतनू चणतर हूं नथी करवा मागतो मारूं भारत एकपण मनुष्यनू शोषण करे एवों हूं इच्छतो नथी हूं भारतने एटला माटे सबल करवा मागूं छूं के एनी सबलतानों चेप अन्य प्रजाओने पण लागे आजना युरोपनों एकपण देश आवूं बनवा दिवा तयार नथी ते ओ बीजा आपवानों प्रयत्न निश्वर जशे तो आपने फरीथी शस्त्रों नू शरन लेवूं पड़शे हूं ते स्थिती उल्टाववा मागूं छूं अने कहूं छूं के आपना शस्त्रों तो क्यार नाये निश्वर थयां छे हवे आपने काइक नवीन साधन शोधिये चालो आपने हवे प्रेम ने सत्य रूपी परमात्मानी शक्तिने अजमाविये आटलू मिलवया पछी बीजा कश्चानी आपनने जरूर नहीं रहे। भारतनी जनताने गड़े उतारी तेने धीरज पूर्वक केडव शे। अहिन सक साधनों अन्याये नी सामेय असहकार शस्त्रों उगामवाने बदले अपमान सहन करवानी तैयारी जेल अने मृत्यूने खुशी थी सहन करवानी तत परता थी। अने सत्याग्रहियोना शवर्य भर्या प्राणार पणना असंख्य दाखलाओ थी जगतनी सहनुभूती मेलव शे। आ रिते गांधी जिये अहिंसा अने तेनी सात्विक शक्ती थी युद्ध सिवाय जगणाओनों केवी रिते अंतलावी शकाये तेनी व्यभारू बाजुनों आबे हूब चितार आपयो छे। गांधी जिये अहिंसा थी पोताना देश माटे कोई पन देश ना बीजा कोई पन आगेवाने फक्तक गोलियो थी मेलवी होय तेना करतां विशेश राजनैतिक छूटों मेलवी छे। अनिष्टों अने अन्यायो नाबूद करवा माटे अहिंसक रीतोंनों सफळ उपयोग मात्र राजकिय क्षेत्रेज नथी करवामा आवयो पन भारतना सामाजिक सुधाराना नाजुक अटपटा क्षेत्रे पन सफळ ताथी करवामा आवयो छे। गांधी अने तेमना अनुयायो ए हिंदुओ अने मुसल्मानों वच्चे नी लामबा वखतनी घणी तक्रारों नू पण निराकरण कर्यूं छे। लाखो मुसल्मानों गांधी जीने पोताना आगेवान तरीके लेखे छे। अस्प्रुष्यो एमने पोताने माटे निर्भय योद्धा अने विजेता तारणहार तरीके लेखे छे। गांधी जी ये लख्यूं छे। मारे माटे जो पुनर जन्मा आववानों होय तो हूँ अच्छूतों नी वच्चे अच्छूत तरीके जन्म लेवानू पसंद करीश। केमके ते रीते हूँ तेमनी वधारे असरकारक सेवा करी शकीश। महात्मा एक खरे खर महान आत्मा छे। पण करोणों निरक्षरोय आ बहुमान तेमने आपपानी दीर्गित्रष्टी बतावी छे। आ नम्र संत पोतानी भूमी मां पूजाये छे। एक अदनों खेडुत पण गांधी जीना उच्च्य आदर्शोंने अपनावी शक्यो। मनुष्यनी अंतरगत दिव्यतानों गांधी जी अंतह करण पूर्वक स्वीकार करे छे। अनिवार्य निश्वरताओ थी तेओ कदी गब्राई गया न थी। तेओ लखे छे। कदाचित प्रतिपक्षी 20 वखत दगो देशे। छता सत्याग रही 21 वखते तेनों विश्वास करवा तयार थाशे। किमके मनुष्य स्वभाव मां भलाई मां पूर्ण विश्वास मुक्वो। ए तो एना सिद्धान्त नों सार छे। महात्मा जी तमें तो एक अपवाद रूप मनुष्य छो। तमें जेम वर्तो छो तेवा वर्तननी तमें जगत पासे आशा ना राखी शको। एक टीका कारे एक वखत आवी टीका करेली। गांधी जीये जवाब आपयो। आपने आपना शरीर ने सुधारी शकिये छिये। पण आत्मानी गूड शक्तियोंने जग्रुत करवी अशक्य छे। एवी भ्रह्मणामां फसाईये छिये। इक खिटलू मधूं विचित्र छे। हुँ ए बताववानों प्रहत्न करूं छू। कि मारी पासे एवी कोई शक्ती होय तो पण। हुँ बीजा बद्धा जेवोज कमजोर मरत्य मानवी छू। मारी पासे एवी कोई अलव किक के असाधारन चीज क्यारे नौती अने आजे पण न थी। हुँ एक सादो मानस छू। जे बीजा कोई पण मरत्य मानवी नी माफग भूलो करी शके छे। एम छता हुँ कबूल करूँ छू। के मारी भूलोनों एकरार करवा अने भूलोने सुधार्वा जेटली नम्रता मारी पासे छे। हुँ ए पण कबूल करूँ छू। के ईश्वर अने तेनी भलाई मा मने अटल शद्धा छे। तथा सत्य अने प्रेम माटे मने अदम्य अनुराग छे। पण आ गुणों शू दरेक मानसमा गर्भित पड़ेला न थी। जो आपने भवतिक द्रश्यमान जगत मां नवी नवी शोधो अने योजनाओ करता हो ये। तो शू आध्यात्मिक खेत्र मां अपने देवालूं काडवानी गोशना जरूरी छे। अपवादोनों गुणाकार करतां करतां तेने नियम बनावी लेवानू शू अशक्य छे। शूए जरूरी छे के मनुष्य पहलां पशू बने अने पच्छी मनुष्य। ए पाण जो बनी शके तोज। अमेरिका वासियो हजी पन सारी रीते याद करशे के पेंसिलवेनिया परगणा मां सत्तर मी सदी मां विल्यम पैने वसाहत स्थापवानों एक सफ़ल अहिंसक प्रयोग करयो हतो। त्या कोई किल्ला पण नौता, सैनी को नौता, लशकर नौतू अने हत्यार पण नौता। नवा वसाहतियो अने रेड इंडियनों नी वच्चे थैली खूंखार सरहदी लडाईयो अने परिणामी खूंरेजियो दर्म्यान पेंसिलवेनिया ना क्वेकर्ज ने कोई ये हेरान करया नहता। बीजा क्वेकर्ज ने कापी नाखवामा आवया हता अने केटलाक नी कतल करवामा आवी हती। पण तेओ सलामा थाता। एक पण क्वेकर स्त्री उपर हुमलो थयो नहतो। एक पण क्वेकर बालक नी कतल थाई नहती। एक पण क्वेकर पुरुष ने कोई ये यातना पहु वासियों ने मारी नाख्वामा आवया। क्वेकर्ज त्रोण अज मराया हता। कारण के तेमनों भरोसो चलित थाई जवा थी स्वरक्षण माटे हत्यार साथे राख्या हता। फ्रैंकलिन डी रुजवेल्टे बतावियू हतूं पहला विश्वयुद्ध मां जे बढ़ वप्रायूं तेना थी शान्ती स्थपाई न थी। विजय अने पराजय बनने एक सर्खान निश्वल छे। जगते आ पाठ शिख्वो जोईतो हतो। लाउट्सू नो उप्तेश छे के हिंसाना जेटला अधिक हत्यार हशे इतनुझ वदारे मानव जाती ने दुख हशे। इंसानों विजय शोक ना उत्सव मां परिण में छे। गांधी जी जाहर करिऊ छे के मारी लड़त जगतनी शांती माटे नीच छे। सत्याग्रहना अहिंसक पाया परनी भारतनी आ चलवल फतेह मन थाए तो देश प्रेम शब्दने नवो अर्थ मल शे। अने पूर्ण नम्रता साथे मने कहवादो के जीवन ने पन नवो अर्थ मल शे। पश्चिमनू जगत गांधी जी ने आ योजना ने एक अव्यवहारू स्वप्न द्रश्टानी कल्पना तरीके गणी काड़े, ते पहला ग्यालिली ना संते सत्याग्रहनी आपेली व्याख ख्या उपर विचार करिये। तमें सामण यूँ छे के आख माटे आख अने दांत माटे दांत, पण हूँ तमने कहूँ छूँ के तमें दुष्टतानों प्रतिकार दुष्टता थी ना करो। पण जेओ तमने एक गाल उपर तमाचो मारे, तेनी सामें तमें बीजो गाल ध हरीदो, विश्व नियमने अध्भुच्योक्साई प्रमाने गांधी युग एक एवी शताब्दी मां प्रस्त्रुत थयो छे, जे बे विश्व युद्धो थी उजड अने ध्वस्त थाई गई छे, तेमना जीवननी पाशान दिवाल पर दिव्य हस्ताक्षरों अंकित छे भाईयो वच्चे विशेष रक्तपात सामे चेतवणी, माहत्मा गांधी ना हिंदी मा हस्ताक्षर, माहत्मा गांधी योगदा सत्संग ब्रह्मचर्य विद्यालेनी मुलाकात लिधि हाती, तेमने अतिथी नोंद मां निम्नलिखित वाक्य लखवानी कुरुपा करी हाती, तेमने लख्यूं, आ संस्थानी हुँ सर्व प्रकारे उन्नती इच्छूं छूं, आ संस्थानी मारा उपर सारी चाप पड़ी छे, हुँ आशा राखूं छूं के आ संस्था आगल जतां चर्खानी प्रवृत्ति अंगे वधू ग्नान अने अभ्यास कराव शे। सत्तर मी सप्टेंबर ओग्निस्सो पच्चीस सई मोहंदास गांधी महत्मा गांधी नी पवित्र स्मृति मां तेओ साच्या अर्थमा राष्ट्रना पिता हाता अने एक पागल मान से एमने मारी नाग्या। लाखो, करोडो, लोको, कलपांत करे छे कारण के प्रकाश जतो रहो छे। पणा भूमी उपर जे प्रकाश पत्रायलो हतो ते सामान्य नोहतो। एक हज्जार वर्ष सुधी ए प्रकाश आपना देश ने उजालतो रह शे अने जगत ते जोशे। नवी दिल्ली मां त्रीसमी जानिवारी ओग्णिसो अलतालीस ना रोज महत्मा गांधी नी हत्या पछी भारत ना वड़ा प्रदान जवाहलाल नैरू आप्रमाने बोलया हता। पांच मास पहलांज भारते पोतानी राज किये स्वतंत्रता शांती थी मेलवी हती। इठ्छो तेर वर्ष ना बुजुर्ग गांधी जीनू कार्य पार पड़िऊं। इमने आभास थैलो के इमनो अंत नजीक छे। आभा सगळा अगत्यना कागळो लाव। आ करून गटनाने दिवसे सवारेज इमनी पउत्री ने इमने कयू। आजे मारे जवाबों आपवाज जोईये काल कदाच न उगे। पोताना लेखनना घणा फकराओं मां गांधी जीये पोताना अंतिम भावी नी आगाही करी हती। इमना नाजुक अने उपवास जरजरित शरीर मां त्रोण गोडियों गई त्यारे मरणों मुख महत्माए धीरे धीरे जमीन पर ढ़ली पड़ता हिंदू प्रणाली का प्रमाने नमस्कार करता होए ए रिते हाथ हूंचा करी क्षमा अपवानों मूख इशारों कर्यों द्धाज क्षेत्रों मां तेओ निर्दोश कलाकार तो हताज। मृत्यू समय गांधी जी श्रेष्ठ कलाकार सिद्धत है। गांधी जीना निस्वार्थी जीवन ना समग्र आत्मत्यागने परिणामेज आवी अंतिम प्रिमाळ अभिव्यक्ति शक्य बनी। आलबर्ट आइंस्टाइने महात्माने अंजली आपता लख्यूं छे। एम बने के भविश्यनी प्रजा आवो कोई पुरुष सदेहे पृत्वी उपर विचर्यों हर्षे के केम एनी शंका कर्षे। रोम ना वैटिकन थी पोप नो संदेशों छे के महात्मा गांधी नी हत त्या थी अहीं दिलगिरी फेलाई छे। इसाई मुल्योवाला इश्वरी दूद तरीके एमनो शोक अहीं पड़ाये छे। निर्देश्ट जीवनकार्यनी सिद्धी माटे पृत्वी परावता बद्धाज महापुरुषों ना जीवन साथे कोईक सांकेतिक अर्थ संकड़ आलोज होई छे। भारत ना आइक्यमाटे थेलूं गांधी जीनू असामान्य मृत्यू ए प्रत्तेक खंड नी कुसंप थी विभक्त थेली दुन्याने आपेला अहिंसाना संदेशाने गणोंज बडवत्तर बनावे छे। भविश्यवानी जेवो तेमनों संदेशो आ प्र दूत छे।